अस्सलाम व्यूअर्स, Anazo kitchen में आपका मोस्ट वेलकम है। आज aloo gosht Anazo kitchen में बनने जा रहा है। चलिए इसकी recipe आप तक शेयर करते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ गोश्त को मैंने काफ़ी अच्छे से धोकर छान लिया है और आलू को भी धोकर काफ़ी अच्छे से रख लिया है वाश करके, और इसे हाफ हाफ काट लिया है। गोश्त मैंने सवा kg लिया है और, और इस तरह का पीसेस मैंने लिए हैं। और आलू हमारा 600 ग्राम है, जिसको इस तरह से मैंने काट लिया है। और अनियन हमारी 3 Medium size की मैंने ली है, जिसे स्लाइस मैंने कर लिया है। टेबल स्पून मैंने Red chilli powder लिया है, 2 tbsp मैंने Turmeric powder लिया है, 2 tbsp मैंने ज़ीरा काली मिर्च ली है और 3 tbsp मैंने धनिया पाउडर लिया है। ये 3 तेज़पत्ता मैंने लिया है और ये दालचीनी की स्टिक ली है, 2 बड़ी इलायची ली है, थोड़ा सा ज़ीरा काली मिर्च लिया है और ये दालचीनी का पाउडर है। और 2 चम्मच मैंने अदरक लिया है, 3 चम्मच मैंने लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ मैंने तेल इसमें ऐड कर दिया है, Cooking oil को। अब इसमें तेज़पत्ते को ऐड कर देते हैं, Bay leaves को। और ये cinnamon stick भी मैंने दालचीनी की और बड़ी इलायची और ये ज़ीरा और ये काली मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी। इन सबको इसमें मैंने खड़ा ऐड कर दिया खड़े। अब इसमें अनियन जो काट कर मैंने रखी थी स्लाइस करके, उसे भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वेट करते हैं इसके ब्राउन होने तक। तो हमारी अनियन ब्राउन हो चुकी है आधे से ज़्यादा, थोड़ा सा और कर लेते हैं। इसको काली नहीं करनी बल्कि हल ब्राउन करनी है। तो अब चलिए इसमें ऐड कर देते हैं। गोश्त को मैंने इसमें ऐड कर दिया और इसे अब अच्छे से मिक्स कर लें। इसका थोड़ा सा पानी को हल्का सा ऑब्जर्व कर लें। किसी भी बर्तन में गोश्त ऐड करते हैं तो उससे पानी रिलीज़ होता है, तो वो पानी थोड़ा ऑब्जर्व हो जाना चाहिए, तभी मसाले इसमें ऐड करने चाहिए ताकि गोश्त थोड़ा तला जाए। तो चलिए अब मसाले ऐड कर लेते हैं। गोश्त हमारा तला चुका है। जो मसाला मैंने रखा है, हल्दी, मिर्च, धनिया, ज़ीरा, काली मिर्च का पाउडर, इन सबको इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से aloo gosht बनाने से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त सा बनता है। लोग वाव कहे बिना रह नहीं सकेंगे, तो आप भी इस तरह से बनाएं। तो देख लीजिए कितना अच्छा कलर, अभी मैंने कुछ इसमें ऐड भी नहीं किया है। लहसुन अदरक का पेस्ट अब इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा देर मैंने मसाला इसमें डालकर इसे चलाया, उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर रही हूँ।
अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने ऐड कर दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे सौटे करेंगे। तीन से चार मिनट तक इसी तरह मसाला डालने के बाद इसमें सौटे करते रहेंगे। अब इसमें चलिए नमक ऐड कर देते हैं। ये देखिए कितना खूबसूरत कलर इसका आया है। अब इसमें मैंने नमक ऐड कर दिया। गोश्त हमेशा हमेशा गोश्त की नौइयत देखकर ही पकाना चाहिए कि किस नौइयत का गोश्त है, हार्ड है, सॉफ्ट है, उसी हिसाब से किस चीज़ में बनना चाहिए। क्या ये खुले दखची में बनेगा या कुकर में बनेगा, और अगर दखची में बनेगा तो कितने जल्दी बन जाएगा, गोश्त ज़्यादा हार्ड तो नहीं है। इस तरह से देखकर ही बनाना चाहिए। तो गोश्त हमारा बिल्कुल सॉफ्ट है, इसलिए मैंने इसमें बनाया है। आंच बिल्कुल धीमी है इसकी। अब ये देखिए तेल भी इसका सेपरेट हो रहा है, ये खुले खुले ये इसमें भुना चुका है, आधे से ज़्यादा ये भुना चुका है। इस तरह से इसी तरह से इसे भूनते रहेंगे और आंच बिल्कुल धीमी रखेंगे। ये तो यूं ही लग रहा है कि तैयार हो गया और ये खाने के लिए ऐसा लग रहा है जैसे रेडी, मगर अभी रेडी नहीं हुआ। इसमें आलू डालने हैं मुझे। तो तेल देखिए, ये देखिए सेपरेट हो चुका था, मसाला भुन चुका था। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया। मसाले भुनने के बाद इसमें पानी ऐड किया। अब इसे कवर कर देते हैं। तो इसे मैंने कवर कर दिया और मीडियम बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रख दिया। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ऐड किया। अब इसमें आलू ऐड कर देते हैं। तेल हो चुका था और आलू को भी फ्राई कर लेते हैं। सारे आलू को ऐड कर देते हैं और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद थोड़ी देर चलाने के बाद इसमें नमक ऐड करेंगे और नमक भी थोड़ा ही ऐड करेंगे क्योंकि ऑलरेडी गोश्त में मैंने नमक डाल दिया है और आलू में भी थोड़ा नमक। अगर इसमें नमक ऐड नहीं करेंगे तो ये आलू फीका फीका सा लगेगा, इसलिए अब इसमें नमक थोड़ा ऐड करते हैं ताकि दोनों चीज़ में बराबर लगे। तो चलिए इसमें मैंने ऐड कर दिया। इस तरह से aloo gosht बनाने पर बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सा बनकर तैयार होता है। और गोश्त आलू बहुत ही खाने में अच्छा लगता है, बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तख्ची इसको गोश्त के बर्तन को भी खोल कर देख लिया मैंने। यहाँ देखिए कितना ज़बरदस्त, कितना खूबसूरत कलर आया है इसका। ये देखने में ही अच्छा लग रहा है, खाने में तो ऑब्वियसली अच्छा है। बिल्कुल अच्छे से ये रेडी हो चुका है और गोश्त भी टेंडर हो चुका है।
अब इसे फिर कवर कर देंगे, बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे और आलू भी मोस्टली तैयार हो चुका है। तो अब फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसमें आलू को भी ऐड कर देते हैं। इसे खोलकर एक बार और चला लेते हैं। चलाने के बाद इसमें आलू को ऐड कर देंगे। अगर इसमें आलू मुझे ऐड नहीं करना होता तो यहाँ तक ये गोश्त बिल्कुल रेडी था। ये खाने के लिए भी रेडी है। सो यम्मी एंड टेस्टी ऐसा गोश्त भी लगता है। तो चलिए अब इसमें आलू ऐड करना। आज मैं हमारे किचन में aloo gosht बन रहा है तो इसमें आलू ऐड कर देते हैं। ये पुलाव के साथ खुशबूदार पुलाव, बासमती चावल का पुलाव बहुत ही ज़बरदस्त लगता है इसमें और तंदूरी रोटी के साथ भी अच्छा लगता है। गरम गरम रोटी या पराठे के साथ भी इसे खाया जा सकता है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आधे से ज़्यादा आलू फ्राई करने में टेंडर हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा होना बाकी है। अब इसमें दालचीनी पाउडर ऐड कर देंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है, ये टेक्सचर बहुत अच्छा देता है, तो इसलिए मैं दालचीनी पाउडर तो थोड़ा ज़रूर इसमें ऐड करती हूँ गरम मसाले के मुकाबले। अब इसे मैं धोकर इसमें ऐड कर दे रही हूँ। जो कढ़ाई में थोड़ा सा तेल आलू का फ्राई का लगा हुआ था वो इसमें ऐड कर देते हैं। अगर आपको इसमें ग्रेवी रखना है तो आप पानी और लगा सकती हैं, मैं इतना ही रखूँगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा ऐड किया। अब इसे कवर कर देंगे। तो देखिए कितना आसान और कितना सिंपल तरीके से मैंने aloo gosht बनाया और बहुत ही झटपट सा बन गया। इसे चलिए अब कवर कर देते हैं और बिल्कुल धीमे आंच पर इसे छोड़ देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। अब इसके बाद मैंने खोल कर देखा तो ये आलू बिल्कुल टेंडर हो चुका है, ये देखिए, और गोश्त तो ऑलरेडी टेंडर था। तो चलिए अब अब इसे कवर कर कर अब फ्लेम को कर देते हैं ऑफ। थोड़ा देर के लिए इसे कवर करते हैं ताकि इसका तेल और भी सेपरेट हो जाए। हरी धनिया इसमें थोड़ा सा मैं पहले ऐड कर देती हूँ। फ्लेम को कर देते हैं बिल्कुल ऑफ। गोश्त आलू बिल्कुल रेडी हो चुका है, खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब इसे डिश आउट कर लेते हैं। यहाँ मैंने डिश आउट कर लिया। तो आपको अगर मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट recipe में नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।